आपका फिर से स्वागत करती हूं और आज रेसिपी वीडियो होने माला है फिर से ब्रेक्फस्ट और स्नैक्स टाइम रेसिपी आपका बहुत बहुत शुक्रिया सपोर्ट के लिए इस सपोर्ट के लिए और और मैं आपका टाइम ज्यादा वेश नहीं करूंगी तो जल्दी से स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना है लाइक शेयर कोमेट जाए सब्सक्राइब किसकी किसका इंतजा कर रहो मैं तो बोल चुकिना तो फिर फटा-फट से जाकर नीचे रेड कलर क क्यूट से छोट उसा वटन आया होगा उसे क्लिक कर देना और बले कें भी लिक कर देना है तो चलो स्टार्ट करते हैं तो यह हैं हमारे इंग्रिडियन्स ओनियंस, कैरेट, कैपसिकम, कुरियांड लीव्स, ग्रीन चिली और करी लीव्स तो यहां है हमारे पास एक बावल बेशन, पाव वाटी रवा, पावन वाटी, चावल का पीट और आधी वाटी दही तो चलिए मिक्स करते हैं, तो पहले हमें लेना है बेशन बेशन के बाद हमें लेना है रवा, यानि की सूजी, फिर चावल का आटा और धही धही के बाद हमें डालना है, कैरेट्स, ओनियन्स, ओनियन्स के बाद कैप्सिकम और करी लीव, यानि कडी पत्ता और कॉर्यांडर लीव और ग्रीन चीलीज इसके बाद हमें डालना है, नमक, नमक स्वाद अदुसार डालना है और मिक्स कर लेना है अच्छे से अब हमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर उत्तपाज का जैसे बैटर होता है वैसे बनाना है अब आप देख सकते हूँ हमारा बैटर कैसा हो गया है अब हमें 10 मिनिट 10 से 15 मिनिट ढख कर रख देना है अब 10 से 15 मिनिट होने के बाद हमारा बैटर कुछ ऐसा दिख रहा है हमें इसे मिक्स कर लेना है अब हमें गरम पैन में तेल डाल देना है आपका बैटर लाश में कुछ ऐसा दिखना चाहिए अब हमें पैन में डालना है और ऐसा सोकुल जैसा बनाना है जैसे हम बना रहे है इसे हमें 2 मिनिट धक कर रखना है आप इसे हरी चटनी या फिर रेड सॉस के साथ खा सकते हो अब यह 2 मिनिट के बाद कुछ ऐसा दिखने लगेगा फिर आपको इसे पलटना है और नीचे से आपको गोल्डन ब्राउन मतलब ब्राउन कर लेना है अब हमारा बन कर रेडी हो चुका है अब हम निकालेंगे सर्विंग प्लेट में अब आप एक बनते हुए देखिएगा आपको भी पता चल जाएगा कि कैसे बनाते हैं अब हमारे दूसरा भी बन कर रेडी हो चुका है सो गाइज इस टेस्टिंग टाइम तो आज हम है मैं और साइश तो चलिए टेस्ट करते हैं ग्रीन चटनी और रेड़ सॉस के साथ मतलब केचप और रियाक्शन देखो इस थाम्स अप बिग थाम्स अप और मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए वाबाई झाल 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 झाल